हल्दी की कीमतों में पिछले कुछ दिनों से सुधार देखने को मिला है, जिसका मुख्य कारण हाजिर बाजार में सप्लाई कम होना है। हालाँकि तेजी पर रोक लगी हुई है, क्योंकि नई फसल के शुरू होने से पहले स्टॉक जारी होने की उम्मीद में फिलहाल खरीदारी गतिविधियाँ धीमी हो गई हैं। नई फसल की कटाई में देरी और अंतिम स्टॉक की कमी से उम्मीद की जा रही है कि निकट भविष्य में हल्दी बाजार में तेजी बन सकती है। साथ ही आगामी त्योहारों के मद्देनजर निर्यात गतिविधियों में तेजी आने का अनुमान है। हालाँकि हाल ही के महीनों में मंदी देखने को मिली है। वहीं अनुकूल मौसम के परिणामस्वरूप फसल की स्थिति में सुधार के कारण कीमतों पर दबाव देखने को मिला है। खासकर विभिन्न क्षेत्रों में इस साल हल्दी की बुआई में 20 से 25 फीसद की गिरावट की उम्मीद की जा रही है। वहीं इरोड के व्यापारियों का कहना है कि इस साल इरोड बाजार में उत्पादन पिछले साल का पैंसठ से 70 फीसदी रहने का अनुमान है। साथ ही खबर है कि निजामाबाद में भी उत्पादन 20 से 25 फीसद कम है। ऐसे में बाजार जानकारों के अनुसार 2024 के लिए हल्दी का उत्पादन लगभग चार लाख पैंतालीस हजार टन होने की संभावना है, जो पिछले वर्ष से 15 प्रतिशत की कमी को दर्शाता है। पिछले साल ये लगभग पाँच लाख छब्बीस हजार टन था। वहीं अगर निर्यात की बात की जाए तो अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान हल्दी का निर्यात 2022 की अवधि की तुलना में दो दशमलव दो सात फीसद कम है और दो दशमलव दो सात फीसद कम होकर ये एक लाख इक्कीस हज़ार एक सौ इकहत्तर टन के आसपास रह गया है। हालाँकि दिसंबर 2023 में नवंबर 2023 की तुलना में निर्यात में हल्की वृद्धि देखने को मिली है। वहीं अप्रैल दिसंबर 2023 के दौरान आयात में 25 फीसद के आसपास की गिरावट आई है, जो ये दर्शाता है कि आयातित हल्दी की मांग में फिलहाल कमी देखने को मिल रही है। इस सब माहौल के बीच में बाजारों में उम्मीद लगाई जा रही है कि आने वाले दिनों में हल्दी की कीमतों में और इजाफा हो सकता है। आपको बता दें कि फिलहाल महाराष्ट्र के सांगली क्षेत्र में कीमतें एक साल पहले की अवधि की तुलना में दोगुनी हैं। ऐसे में बाजार जानकारों को उम्मीद है कि आगे चलकर हल्दी की कीमतों में उबाल आ सकता है। Bureau report, market times TV.